हेलो बच्चों, आइए आज आपके पाठ बहुपद में हम सीखेंगे किसी बहुपद के शून्यकों और गुणांकों में संबंध। व्यापक रूप में यदि अल्फा और बीटा द्विघात बहुपद p of x बराबर a x की घात दो plus b x plus c, जहाँ a शून्य नहीं है, के शून्यक हों, तो आप जानते हैं कि x minus अल्फा और x minus beta p of x के गुणनखंड होते हैं। अतः a x की घात दो plus b x plus c बराबर होंगे k गुना x minus अल्फा गुना x minus beta, जहाँ k एक अचर है, जिसको हम इस प्रकार लिख सकते हैं k गुना x की घात दो माइनस अल्फा प्लस बीटा गुना x प्लस अल्फा बीटा, जो बराबर होगा k x की घात दो minus k x alpha plus beta गुना x प्लस k गुना अल्फा बीटा। दोनों और के x की घात दो और x के गुणांकों तथा अचर पदों की तुलना करने पर हम पाते हैं कि a बराबर होगा k के, b बराबर होगा माइनस के गुना अल्फा प्लस बीटा और c बराबर होगा k गुना अल्फा बीटा। इससे प्राप्त होता है कि अल्फा प्लस बीटा बराबर होगा माइनस बी बटा ए और अल्फा गुना बीटा बराबर होगा c बटा ए। अर्थात शून्यकों का योग अल्फा प्लस बीटा बराबर होगा माइनस बी बटा ए, मतलब माइनस ऑफ माइनस एक्स का गुणांक बटा एक्स की घात दो का गुणांक। शून्यकों का गुणनफल अल्फा बीटा बराबर होगा सी बटा ए के, जो अचर पद बटा एक्स की घात दो का गुणांक है। व्यापक रूप में यह सिद्ध किया जा सकता है कि यदि अल्फा बीटा गामा त्रिघात बहुपद ए एक्स की घात तीन प्लस बी एक्स की घात दो plus c x plus d के शून्यक हों तो alpha plus beta plus gamma बराबर होंगे माइनस बी बटा ए के, alpha beta plus beta gamma plus gamma alpha बराबर होंगे सी बटा ए के तथा अल्फा बीटा गामा बराबर होंगे माइनस डी बटा ए के। आइए देखते हैं इसकी मदद से हम प्रश्नावली 2.2 कैसे हल करते हैं। पहला प्रश्न कहता है, निम्न द्विघात बहुपदों के शून्य ज्ञात कीजिए और शून्यकों तथा गुणांकों के बीच के संबंध की सत्यता की जांच कीजिए। हमारे पास प्रश्न है x की घात दो माइनस दो एक्स माइनस आठ। यहाँ हमारा मध्य पद क्या है?
माइनस दो एक्स। इसको हमें ऐसे पदों के योग के रूप में विभक्त करना है जिसका गुणनफल माइनस आठ हो। तो हम कैसे कर पाएंगे उसको? हम लिख सकते हैं x की घात दो माइनस दो एक्स माइनस आठ को x की घात दो minus four x plus two x minus eight या x गुना x minus चार प्लस दो गुना x minus चार। इस प्रकार हमें दो गुणनखंड प्राप्त हुए x minus चार गुना x plus दो। इसलिए x की घात दो माइनस दो एक्स माइनस आठ का मान शून्य है जब x plus दो शून्य है या x minus चार शून्य है, अर्थात जब x की x बराबर है माइनस दो या x बराबर है चार। इसलिए x की घात दो माइनस दो एक्स माइनस आठ के शून्य माइनस दो और चार हैं। अगला देखते हैं। अब शून्यकों का योग देखिए, माइनस दो और चार, यहाँ है दो जो बराबर होगा माइनस बी बटा ए के, माइनस ऑफ माइनस दो बटा एक जो बराबर है माइनस एक्स का गुणांक बटा एक्स की घात दो का गुणांक के। इसी प्रकार शून्यकों का गुणनफल होगा c बटा ए के बराबर माइनस दो गुणा चार बराबर होगा माइनस आठ के जो बराबर है माइनस आठ अपॉन एक के, मतलब अचर पद बटा x की घात दो का गुणांक के। इसी प्रकार हम दूसरा प्रश्न देखते हैं, चार एस स्क्वायर माइनस चार एस प्लस एक। हम पाते हैं कि हमें माइनस चार एस को इस तरीके से विभक्त करना है जो हमें माइनस चार एस गुणा करने से चार आ जाए। इसका मतलब माइनस दो माइनस दो हमें देगा माइनस चार और माइनस दो गुना माइनस दो देगा प्लस चार। तो हमने इसको माइन चार एस स्क्वायर माइनस दो एस माइनस दो एस प्लस वन लिखा। अब इन दोनों में हमने देखा कि दो एस कॉमन है और हम लिख सकते हैं दो एस माइनस एक माइनस एक दो एस माइनस एक। इस प्रकार हमारे पास दो गुणनखंड आए, दो एस माइनस एक गुना दो एस माइनस एक। इसलिए चार एस की घात दो माइनस चार एस प्लस एक का मान शून्य है जब दो एस माइनस वन शून्य के बराबर है, अर्थात जब एस बराबर है एक अपॉन दो के। इसलिए चार एस की घात दो माइनस चार एस प्लस वन के शून्यक एक बटा दो और एक बटा दो हैं।
अब शून्यकों का योग देख लीजिए। एक बटा दो प्लस एक बटा दो क्या होगा? एक, जो बराबर है माइनस बी बटा ए के। माइनस बी क्या है? माइनस चार बटा चार, इसका मतलब माइनस एस का गुणांक बटा एस की घात दो का गुणांक। शून्यकों का गुणनफल देखिए, एक बटा दो गुना एक बटा दो बराबर होगा एक बटा चार के, जो आप देख रहे हैं कि सी अपॉन ए के बराबर है अचर पद बटा एस की गुना एस की घात दो का गुणांक के बराबर। इसी प्रकार अगला देखते हैं, यहाँ हम लिख लेते हैं ए छः के बराबर है, बी माइनस सात के बराबर है और सी बराबर है माइनस थ्री के। हम पाते हैं छः x square minus seven x plus three, minus सात एक्स को हमें ऐसे विभक्त करना है जो हमें माइनस नाइन एक्स प्लस दो एक्स के रूप में हम लिख पाएँ। छः एक्स की घात दो माइनस नौ एक्स प्लस दो एक्स माइनस तीन। पहली दो में हम देखते हैं क्या कॉमन है, तीन एक्स, हमें मिलेगा दो एक्स प्लस तीन प्लस इन दोनों में एक कॉमन है तो दो एक्स माइनस तीन। हमारे पास दो गुणनखंड आ गए, तीन एक्स प्लस एक और दो एक्स माइनस तीन। इसलिए छः एक्स की घात दो माइनस सात एक्स माइनस तीन का मान शून्य है जब तीन एक्स प्लस एक शून्य है या दो एक्स माइनस तीन शून्य है, अर्थात जब x बराबर है माइनस एक बटा तीन या x बराबर है तीन बटा दो के। इसलिए छः एक्स की घात दो माइनस सात एक्स माइनस तीन के शून्यक क्या होंगे, माइनस एक बटा तीन और तीन बटा दो। अब शून्य का योग देख लेते हैं। यहाँ पर माइनस एक बटा तीन प्लस तीन बटा दो, यहाँ देखिए हम इसको हल कर लेते हैं, माइनस दो प्लस नौ ये बराबर होगा हमें सात बटा छः के। जो आप देख पा रहे हो सात बटा छः ये कैसे मिलेगा, minus b upon a, minus b minus seven upon a, a क्या है हमारे पास छः, तो आपने देखा ये दोनों बराबर हैं। ऐसे हम सिद्ध करते हैं इनके संबंध। शून्य का गुणनफल देखिए, माइनस एक बटा तीन गुना तीन बटा दो, माइनस एक बटा तीन गुना तीन बटा दो, तीन कैंसिल हो गया और हमें मिला एक माइनस एक बटा दो, जो आप देखोगे कि c अपॉन ए के बराबर होगा। आप देखिए c क्या है हमारे पास, माइनस तीन और a क्या है हमारे पास छः।
आप देख सकते हैं दोनों में माइनस एक बटा दो आया। इसका मतलब अचर पद बटा x की घात दो का गुणांक। इस तरीके से हमने देखा कि शून्यकों का योग माइनस बी अपॉन ए के बराबर आया और शून्य का गुणनफल सी अपॉन ए के बराबर आया। अगला देखते हैं, चार यू स्क्वायर प्लस आठ यू, इसमें हमारे पास कॉमन है चार यू, तो दो गुणनखंड हुए चार यू और you plus दो, इसलिए चार यू की घात दो प्लस आठ यू का मान शून्य है जब या तो चार यू शून्य के बराबर हो या you plus दो शून्य के बराबर हो, अर्थात जब u शून्य हो या u minus दो के बराबर हो। इसलिए चार यू की घात दो प्लस आठ यू के शून्य या तो शून्य या माइनस दो हैं। अब शून्य का योग देखिए, योग होगा शून्य प्लस माइनस दो जो माइनस दो के बराबर है, और हम इसको माइनस बी बटा ए भी लिख सकते हैं। यहाँ हमने देखा ए चार है, बी आठ है और सी नहीं है तो शून्य है। अब आप देखिए माइनस बी बटा ए माइनस आठ बटा चार कितना हुआ, माइनस दो के बराबर। इसका मतलब माइनस यू का गुणांक बटा यू की घात दो का गुणांक। यहाँ शून्यकों का गुणनफल हमने देखा कि शून्य गुना माइनस दो जो शून्य के बराबर है, इसको हम लिख सकते हैं सी बटा ए के। हमने देखा सी शून्य है और ए की वैल्यू चार है, तो ये भी शून्य के बराबर हुआ। तो ज़ीरो बटा चार अचर पद बटा यू की घात दो का गुणांक के बराबर है। अगला देखते हैं, इसमें है t की घात दो माइनस पंद्रह। अब इसको बच्चों हम कैसे लिख सकते हैं, हमारे ये हमने पढ़ा है a square minus b square को हम क्या लिख सकते हैं, ए प्लस बी गुना ए माइनस बी। इसके प्रयोग से हमने इसको यहाँ पे लिखा t की घात दो माइनस वर्गमूल पंद्रह की घात दो, जिसको हम लिख पाएंगे t minus वर्गमूल पंद्रह गुना t plus वर्गमूल पंद्रह। इसलिए t की घात दो माइनस पंद्रह का मान शून्य है जब या तो t plus वर्गमूल पंद्रह शून्य है या t minus वर्गमूल पंद्रह शून्य है, अर्थात जब x का मान माइनस वर्गमूल पंद्रह है या x का मान वर्गमूल पंद्रह है। इसलिए t की घात दो माइनस पंद्रह के शून्यक माइनस वर्गमूल पंद्रह और वर्गमूल पंद्रह हैं। अब शून्यकों का योग देखिए, यहाँ माइनस वर्गमूल पंद्रह प्लस वर्गमूल पंद्रह शून्य हुआ, जो हम माइनस बी बटा ए लिख सकते हैं। देखिए ए है एक, बी शून्य और सी है माइनस पंद्रह।
इसमें आप minus b upon a, minus b कितना है? माइनस ज़ीरो अपॉन ए, वो हो गया वन, तो माइनस टी का गुणांक बटे टी की घात दो का गुणांक। तो बच्चों हमने देखा शून्यकों का गुणनफल हम कैसे निकाल सकते हैं। माइनस वर्गमूल पंद्रह गुना वर्गमूल पंद्रह जो बराबर होगा माइनस पंद्रह के, जो माइनस पंद्रह अपॉन ए के बराबर है, मतलब अचर पद बटा टी की घात दो का गुणांक के बराबर। अगला देखते हैं, ये हमारे पास प्रश्न है तीन एक्स की घात दो माइनस एक्स माइनस चार, जिसको हम देखिए इसके बराबर अगर इनको कंपेयर करें तो ए की वैल्यू आएगी तीन, बी की आएगी माइनस एक और सी की आएगी माइनस चार। अब हम देखते हैं तीन एक्स की घात दो माइनस एक्स माइनस चार को हम कैसे लिख सकते हैं। माइनस एक्स को हम लिख सकते हैं माइनस चार एक्स प्लस तीन एक्स के बराबर। इसका मतलब तीन एक्स की घात दो माइनस चार एक्स प्लस तीन एक्स माइनस चार में हम देखते हैं कि पहली दो टर्म्स में क्या कॉमन है, एक्स कॉमन है, तो हमें मिला तीन एक्स माइनस चार प्लस एक तीन एक्स माइनस चार। इस प्रकार हमें दो गुणनखंड प्राप्त होते हैं, तीन एक्स माइनस चार गुना एक्स प्लस एक। इसलिए तीन एक्स की घात दो माइनस एक्स माइनस चार का मान शून्य है जब तीन एक्स माइनस चार शून्य है या एक्स प्लस एक शून्य है, अर्थात जब x बराबर है चार बटा तीन या x बराबर है माइनस वन। इसलिए तीन एक्स की घात दो माइनस एक्स माइनस चार के शून्यक या तो चार बटा तीन है या माइनस एक है। अब हम देखते हैं शून्यकों का योग। यहाँ पर चार बटा तीन प्लस माइनस वन। अब अगर हम इसको सरल करके लिखें हमें मिल जाएगा एक बटा तीन। ये देखिए हमारे पास शून्यकों का योग आया एक बटा तीन, जो माइनस बी बटा ए के बराबर होना चाहिए। अब देखिए माइनस बी बटा ए के, बी क्या है हमारे पास, माइनस माइनस वन बटा ए तीन, जो भी एक बटा तीन के बराबर है। इसी प्रकार शून्यकों का गुणनफल देख लेते हैं। चार बटा तीन गुना माइनस एक, जो है माइनस चार बटा तीन के बराबर। हमें ये भी पता है कि।
अल्फ़ा गुना बीटा बराबर होना चाहिए c बटा ए के। C क्या है हमारे पास? माइनस चार और a क्या है? तीन। इस प्रकार आप देखोगे कि शून्यकों का गुणनफल उनके बराबर आ रहा है। माइनस चार बटा तीन बराबर है अचर पद बटा x की घात दो का गुणांक के बराबर। अब हम अगला प्रश्न देखते हैं। एक द्विघात बहुपद ज्ञात कीजिए जिसके शून्यकों के योग तथा गुणनफल क्रमशः दी गई संख्याएं हैं। क्या है संख्याएं? एक बटा चार और माइनस एक। माना कोई ए एक्स की घात दो plus b x plus c है और इसके शून्यक अल्फा और बीटा हैं। हम पाते हैं अल्फा प्लस बीटा बराबर है एक बटा चार के, जो बराबर है माइनस बी बटा ए के, और अल्फा बीटा बराबर है माइनस एक के, जो बराबर है माइनस चार बटा चार मतलब सी बटा ए के। तुलना करने पर हम पाते हैं ए चार के बराबर है और बी माइनस एक के बराबर है और सी माइनस चार के बराबर है। अतः यह द्विघात बहुपद जिसमें दी गई शर्तें संतुष्ट होती हैं वह होगा चार एक्स की घात दो माइनस एक्स माइनस चार। इसी प्रकार हम दूसरा देखते हैं प्रश्न, वर्गमूल दो और एक बटा तीन। माना कोई बहुपद ए एक्स की घात दो plus b x plus c है और इसके शून्यक अल्फा और बीटा हैं। हम पाते हैं अल्फा प्लस बीटा बराबर है वर्गमूल दो के, जिसको हम तीन वर्गमूल दो बटा तीन भी लिख सकते हैं और वो होगा माइनस बी बटा ए के बराबर। इसी प्रकार अल्फा बीटा बराबर होगा एक बटा तीन के, जिसको हम लिख सकते हैं सी बटा ए। तुलना करने पर हम पाते हैं ए तीन के बराबर है, बी माइनस तीन वर्गमूल दो के बराबर है और सी एक के बराबर है। अतः यह द्विघात बहुपद जिसमें दी गई शर्तें संतुष्ट होती हैं वो है तीन एक्स की घात दो माइनस तीन वर्गमूल दो गुना एक्स प्लस एक। अगला देखते हैं। यहाँ पर संख्याएं हैं शून्य और वर्गमूल पाँच। माना कोई बहुपद ए एक्स की घात दो plus b x plus c है और इसके शून्यक अल्फा और बीटा हैं। हम पाते हैं अल्फा प्लस बीटा बराबर होगा शून्य के, जो हमें दे रखा है, जिसको हम लिख सकते हैं शून्य बटा एक या जो बराबर होगा माइनस बी बटा ए के। इसी प्रकार अल्फा इंटू बीटा जो बराबर होगा वर्गमूल पाँच के, जिसको हम लिख सकते हैं वर्गमूल पाँच बटा एक मतलब c बटा ए के बराबर। अब हम इनको तुलना करते हैं और पाते हैं कि a बराबर है एक के, b बराबर है शून्य के और c बराबर है वर्गमूल पाँच के। अतः वह द्विघात बहुपद जिसमें दी गई शर्तें संतुष्ट होती हैं वह है x की घात दो प्लस शून्य गुना x प्लस वर्गमूल पाँच। अब अगला देखते हैं। यहाँ पर दोनों संख्याएं एक हैं। माना कोई बहुपद a x की घात दो plus b x plus c है और इसके शून्यक अल्फा और बीटा हैं। हम पाते हैं कि अल्फा प्लस बीटा एक के बराबर है, जिसको हम लिख पाएंगे एक बटा एक, जो माइनस बी बटा ए के बराबर है। अल्फा गुना बीटा बराबर है एक के, इसका मतलब एक बटा एक जो हम सी बटा ए के बराबर ले सकते हैं। तुलना करने पर हम पाते हैं कि ए एक के बराबर है, बी माइनस एक के बराबर है और सी एक के बराबर है। अतः वह द्विघात बहुपद जिसमें दी गई शर्तें संतुष्ट होती हैं वह है x की घात दो माइनस एक्स प्लस वन। समझ में आया? चलो अगला प्रश्न करते हैं। यहाँ पर दो संख्याएं हैं, माइनस एक बटा चार और एक बटा चार। माना कोई बहुपद ए एक्स की घात दो plus b x plus c है और इसके शून्यक अल्फा और बीटा हैं। हम पाते हैं कि अल्फा प्लस बीटा बराबर होगा माइनस एक बटा चार के, जो माइनस बी बटा ए के बराबर है, और अल्फा गुना बीटा बराबर होगा एक बटा चार के, जो सी बटा ए के बराबर है। तुलना करने पर हम पाते हैं कि ए चार के बराबर है, बी एक के बराबर है और सी भी एक के बराबर है। अतः वह द्विघात बहुपद जिसमें दी गई शर्तें संतुष्ट होती हैं वह है चार एक्स की घात दो प्लस एक्स प्लस एक। इसी प्रकार हम अगला प्रश्न देखते हैं। यहाँ पर संख्याएं हैं चार और एक। माना कोई बहुपद ए एक्स की घात दो plus b x plus c है और इसके शून्यक अल्फा और बीटा हैं। हम पाते हैं कि अल्फा प्लस बीटा बराबर होगा चार के, जिसको हम लिख पाएंगे चार बटा एक या माइनस बी बटा ए के बराबर। अल्फा गुना बीटा को हम लिख पाएंगे एक के बराबर, जिसको हम लिख पाएंगे सी बटा ए के बराबर। अब हम तुलना करते हैं, हमें क्या मिलता है, ए बराबर एक, बी बराबर माइनस चार और सी बराबर एक। अतः यह द्विघात बहुपद जिसमें दी गई शर्तें संतुष्ट होती हैं वह होगा x की घात दो माइनस चार एक्स प्लस एक।
अब हम अगला प्रश्न देखते हैं आपके गृह कार्य के लिए। पहला प्रश्न है, द्विघात बहुपद x की घात दो प्लस सात एक्स प्लस दस के शून्यकों को ज्ञात कीजिए और शून्यकों तथा गुणांकों के बीच के संबंध की सत्यता की जांच कीजिए। दूसरा प्रश्न है, एक द्विघात बहुपद ज्ञात कीजिए जिसके शून्यकों का योग तथा गुणनफल क्रमशः माइनस तीन और दो हैं। प्रश्न तीन, बहुपद x की घात दो माइनस तीन के शून्य ज्ञात कीजिए और शून्यकों तथा गुणांकों के बीच के संबंध की सत्यता की जांच कीजिए। तो बच्चों, हमने आज क्या पढ़ा? हमने सीखा कि यदि द्विघात बहुपद ए एक्स की घात दो plus b x plus c के शून्यक अल्फा और बीटा हैं तो अल्फा प्लस बीटा बराबर होगा माइनस बी बटा ए के और अल्फा गुना बीटा बराबर होगा सी बटा ए के। यदि अल्फा बीटा गामा त्रिघात बहुपद ए एक्स की घात तीन प्लस बी एक्स की घात दो plus c x plus d के शून्यक हों तो alpha plus beta plus gamma बराबर होंगे माइनस बी बटा ए के और alpha beta plus beta gamma plus gamma alpha बराबर होंगे सी बटा ए के तथा अल्फा गुना बीटा गुना गामा बराबर होंगे माइनस डी अपॉन ए के। तो बच्चों, आशा करती हूँ आज आपको ये पाठ समझ में आया होगा। Thank you.